बॉनिंग एवरिवन माइसेप दोक्टर आनंद पाल से कोश्वा तोड़े वी आ गोइंग टो डिसकस आर्चेस अपूर्ट यह एक्जाम में 20 मार्क क्वेश्टन आता हैं क्लासिफिकेशन ओप आ दीवाई फरस्ट वर्स व Glory कमे फॉएम। पंटर एंध रिवाई हैं फ्रस्वर्स वर्तिर उटूंग टूंडत्र यह लाइद यह थे यह हमारे हमारे हम बात करते हैं मेडल लॉंग टुडनल आर्च के में हम बात करें तो फर्स्ट इन थर्ड में अधिड थार्ट समर्च फॉट्ट इन थाट। तो एंट्रेरेंड होता है एड़ शेकर्ड एंध थर्ड मेताड़सल रैट पोश्टेरेंड होता है तो कलके नियमएंड टेलस पर हम समीट की बात करें था सुपिरेर आर्टिकुलर सरपेस बोड़ ऑप दी तेलस पिलर्स की बात करता है, anterior pillar, anterior pillar जो होता है, long and weak होता है, कौन-कौन फॉर्म करता है, तो tellus, navicular and three uniform bone, tellus, navicular and three uniform bone, ये वाला anterior pillar फॉर्म करता है, posterior pillar में फॉर्म होता है, वह होता है, calcineum से, और इसके कौन सा main joint होता है, tellus, calcineum, navicular joint, tellus, calcineum, navicular joint, tellus, calcineum, navicular joint, tellus, calcineum, navicular joint, इसका main joints रहता है, medium longitudinal arch का, हम बात करें, lateral longitudinal arch, lateral longitudinal arch में two ends होता है, anterior end and posterior end, आर्च होती है पोश्टरीर आज की बात करें इसमदार टार्सर मेटा टार्सर यह इंकम्प्रिट यह हाप डॉम शेप के आर्च होती है अब हम फेक्टर्स की बात करें तो रिस्पांच वह मैंटेनेंस ओप आर्च आज क्या क्या फेक्टर से शेप ओप दी बॉंस इंटर सेग्मेंटल ठेखते हैं तो यहां पर इक बिढ लिगामेंट देख रहे हैं ति अगरने एन अग्रम कन सेखेंस मुअधर मेंटल टी luck क्यां मेंटल यहां भी मेंटहार चोट यो टीबली से और लाटर लोंगेटुटिण आर्च रुथी पेरोणियस लोंगस है वान अनाथर डाइग्राम तो परनियल टेंड़न्स हेल्पिंग उपहरा लगोय आर्टेटेट बरेविवित इंफिर भीटरॉम Дो ग्रच अप्धिर वाहिटिनल्स वैंट इनिपरोनई है टूथी वटूट बिरिंग अरिया ओफ दिशोल्स oh yeah जै पूरि बोडी का वेट को को डिस्टीबिट करती ओप दिशोल्स पा थैन improve isות अई अर ऩहल श्टीबीर इसप्रिंग लिगामेंट किया होता है तो resiliency होता है और lateral longitudinal arch के character के सा तो rigidity होता है finally हम लोग बात करें applied anatomy की तो pest planus, pest planus word होता है absence and collapse of the arches, right, तो यह congenital भी हो सकता है, acquired भी हो सकता है then exaggeration of the longitudinal arch अगर है तो pest kevas कहलाएगा then telepys equinus patient walks on toes, patient only toes पे walk करेगा, heels उसकी rest रहेगी telepys calcaneus patient walks only on hill, यहाँ पे four foot raised रहेगा telepys vulgus patient walks on inner border of the foot, यहाँ पे which is inverted and abducted club food, exam में पूछा है था short run, club food, what is club food और what is the telips equinovirus foot inverted, abducted, plantar flexed, condition associated maybe with spina bifida यह particularly in case of spina bifida में आपको club foot और telips equinovirus मिल सकता है so again once हम इसे revise करते हैं, classification of purchase, formation of purchase, factors, responsible maintenance of purchase, functional of purchase and applied anatomy thank you